नमस्कार दोस्तों, Online Stuff YouTube चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम देखने वाले क्या Affiliate website के उपर AdSense का अपरोल मिलता है और अगर मिलता है तो किसी भी normal website की तरह उसके उपर AdSense अपरोल कैसे ले तो यह एक website है dealsmenia.in नीचे description में आपको इसका link मिल जाएगा इस पर सारे जो products है वो Amazon से import किया है यह Amazon affiliate website है तो किसी भी normal website पर हम जैसे AdSense का अपरोल लेते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते pages की तो normal website में हम जो pages बना दे वही सारे pages सबको यहाँ पर भी बना लेने हैं जैसे कि about us page हो गया तो about us में आप अपने इसाब से कुछ भी लिख सकते लेकिन अगर आप affiliate से related लिखे जैसे कि यहाँ पर जो products listed है वो सारे Amazon से import किये हुए है और यह website commission basis पर चलती है अगर आप ऐसा affiliate related कोई यहाँ पर लिखे तो वो better रहेगा उसके बाद है contact us page तो contact us page में आप खाली contact form भी add किया तो भी चलेगा बाकी चीजे लिखने की ज़रूरत नहीं है और उसके बाद सबसे main आता है affiliate disclosure page जैसे हम disclaimer page लिखते है वैसी आपको affiliate disclosure page लिखना है और उसमें आपको Amazon को credit देने है अगर आपने Amazon के अलवा जैसे flip cut हो गया अलिबाबा हो गया वैसी site से product import की है तो आपको उनको यहाँ पे credits देने होंगे और यहाँ पे disclose करना होगा यह सारी जो links है वो affiliated links है और हम यहाँ से commission कमाते है अगर आप यहाँ से कोई भी products buy करते है और उसके बाद बात आती है privacy policy page की तो privacy policy page आप online जंडेट कर सकते है बहुत सारी websites है जासे आप आपको ध्यान में यह रखनी है कि images और जो products है उनका आपको वहाँ पे disclosure करना है जैसे कि website पे सारी images और products है वो respected owners को बिलाउं कर दिया है उस पे कोई भी copyright claim नहीं करते है और जो products है वो सारे Amazon से import की हुए है आप उनकी privacy policy पढ़ लीजे जैसे कि Amazon की आलग privacy policy यह आप उस पे disclose क कर दीजिए उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे हम बात कर लेते post की तो अब यहाँ पे post तो आएगा नहीं जैसे जो भी products है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे 400 के आसपास products add किया थे और adsense को apply कर दिया था तो उसके बाद में मुझे under construction का error आया था तो उसके बाद म मैंने लगबग उतना ही products और add किये और adsense को apply कर दिया था फिलाल इस website पे 1200 के एसपास products available है तो यह सारे post यानि के products add कर लेने के बाद आपको क्या करना है adsense का approval process जल्दी मिले इसके लिए आपको google search console में भी आपका site submit कर लेना है और वहाँ पे आपको site map भी submit कर देना है search console में और उसके बाद आपको adsense को apply कर दिना है अगर first time में आपका adsense approve हो गया तो अच्छी बात है अगर under construction का error आया तो वो भी आप solve कर सकते हैं बड़ी आसानी से तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते adsense को apply करने के बाद मुझे यहाँ पे इस website पे adsense का approval मिल गया था और सबसे आखिर में बात कर ले थे theme की तो adsense approval में आपको theme का कोई भी असर नहीं पढ़ने वाला है आप कोई भी affiliate theme यूज कर सकते हैं मैंने इस website पे जो theme यूज किया है वो है rehab theme price comparison and affiliate theme अगर आप इससे डाउनलोड करना चाहते हैं नीचे description में इसका link मिल जाएगा GPL license वाली theme रहेगी तो इस तरीके से आप affiliate website पे adsense का अपरोल लेके adsense प्लस affiliate से दोगनी earning कर सकते हैं अगर आपको इसके related कोई भी डाउट है तो आप नीचे comment box में comment कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को like करेगा और चैनल को subscribe करना मन भूलिएगा